वेल्कम तु सियार इंटे नाशनल स्कूल ओने च्लासे इस हावर यू स्टुड़ाइब यू स्टुड़ाइब गर पे रहिए सुरक्षित रहिए और घर से बाहर तभी निकलिये बहुत जरूरी काम हो तभी मार्क्स लगा कर रखिए बार बार हैंड सैनिटाइज और हैंड वाश करते रहिए और अपने फामिली मिम्बर्स को भी आप बचो यही समझाईए ताकि आपका परिबार भी सुरक्षित रह सकें सेफ रह सकें ओकी बीटा क्लास कौन सी है अपकी क्लास फर्स्ट सब्जेक कौन सा पढ़ने चारे बीटा हम इविएस इविएस में हमारे लेसन नूमबर चल रहा है त्री जिसका नाम क्या है अवर सेंस ओर्गन्स यह न्यू लेसन है आज हम न्यू लेसन स्टार्ट कर रहे है ठीके चलो फिस स्टार्ट करते इस लेसन का नाम क्या है अवर सेंस ओर्गन्स अबर मीज हमारा या हमारी क्या हमारी हमारी Sense means ग्यानेंद्रियो ग्यानेंद्रियो हमारी ग्यानेंद्रियो और organs means अंग organs means अंग यानि हमारी ग्यानेंद्रियो इसका क्या मतलब हुरता है first lesson में हमने देखा था parts of body हमने शरीर के अंगो के नाम देखे थे second lesson में देखा था उनकी हमने activities कि हमारे hands क्या करते है, legs क्या करते है activities और दोनों ही चीज़े हमारी एक साथ कौन सी activities करते हैं आज हम क्या देखने वाले हैं sense organs sense organs क्या होती है वेटा sense organs किने कहा जाता है ठीके चलो आज हम इसके बारे में देखते हैं चलो फिर start करते हैं lesson number 3 first line पे देखेंगे वेटा sense organs in our body हमारे शरीर के अंदर sense organs ठीके we have five sense organs in our body body means b o d y body body means शरीर body means शरीर हमारे शरीर में कितने sense organs हैं five कितने sense organs हैं five these sense organs are these means way these means sense organs are कौन कौन से ये sense organs हैं कौन कौन से हैं सबसे पहले देखेंगे eyes क्या है ये e y e i क्या है i i means आख i means आख पिटा ये बुग के अंदर हिंदी लिखेंगे साथ साथ मैं के साथ साथ i means आख next क्या है बिटा किसकी picture आप अपनी बुग में देखिए n o s e nose nose means ना ना क ना ठीक है थर्ड नंबर पे क्या है क्या है ये e a r e r e r means कान क आण कान next क्या है क्या है ये टंग क्या है ये टंग t o n g u e tongue tongue means g g bh tongue means g next character skin s k i n skin क्या है ये skin skin means twach twach skin means twach ये जो ये जो पार्ट है ये जो आर्गन है इन्हें इन फाइल को क्या बोला जाता है sense organs बोला जाता है कितने ही ये 1, 2, 3, 4, 5 ये कितने होते है sense organs five होते है कौन-कौन से है ये eyes, nose, ear, tongue and skin ये हमारे five sense organs होते है ओके next क्या है पिटा next लेकिंगे function function means कार्य करना underline करो और उस्कीन दे रिखो F-U-N-C-P-I-O-N function function means कार्य करना function means कार्य करना function means कार्य करना function of the sense organs याने जो sense organs है इनके कार्य ये कौन से काम करते हैं अब उसके बारे में हम देखेंगे सबसे बड़े हम देखेंगे बिटा किसके बारे में आइस के बारे में ठीके सबसे बड़े देखो our sense our sense organs help help means mother help help means mother बिटा सभी बच्ची आपने अपने बुक में ये लिखेंगे help means mother us to sense sense means अनुभव S-E-N S-E sense means अनुभव sense means अनुभव and feel feel means महसूस करना F-E-E-L feel feel means महसूस करना feel means महसूस करना many things things means कई बस्तों को कई चीजों को ठीके our sense organs help us to sense and feel many things हमारे जो sense organs है ये हमें काफी चीजों को अनुभव करने के लिए और feel करने के लिए याने महसूस करने के लिए क्या करते हैं मदद करते हैं let us learn about them चलो इनके बारे में पढ़ते हैं अब सबसे पहले हम देखेंगे पीटा eyes के बारे में क्या है पीटा eyes देखो आप अपनी book में देखेंगे वन गर्ण है जो किससे देख रही है पपी को देख रही है पपी को देख रही है कैसे देख रही हो किससे देख रही है अपनी eyes से देख रही है आप मुझे देख रहे हो किससे देख रहे हो अपनी eyes से देख रहे हो ठीके यानि देखने का काम हमें हमारा कौन करता है आइज ठीके we have two eyes हमारी कितनी eyes है count किजिए आपकी कितनी eyes है two है ठीके we see things with the help of our eyes see means देखना see means देखना things means वस्तों को हम वस्तों को देखते हैं किसके द्वारा अपनी eyes याने आखों के द्वारा जो गर्ल है वो क्या केरी I see the puppy run मैं पपी को दोड़ते वे देख रही हूँ next क्या है बिटा हम देखेंगे nose के बारे में next क्या है we have one nose हमारी one nose है we smell with our nose smell means सुंगना smell means सुंगना हम सुंगते हैं किस के द्वारा अपनी ना के द्वारा अपनी nose के द्वारा हम सुंगते हैं ठीके बिटा आज हमने किस के बारे में देखा eyes के बारे में और nose के बारे में आज हम इतना ही पढ़ेंगे eyes के बारे में देखें देखा है हमने यह देखा है कि हमारे five cents organs होते हैं ठीके तो बिटा कल हम इसी lesson को continue रखेंगे ओके बिटा आपने इसी lesson की reading करनी है thank you have a nice day बाबा बिटा take care झाल